मुकेश रिशी का नाम भी शामिल है ये फिल्मों में अपनी नाकारात्मक भूमिका निभाने के लिए प्रसिद्ध हैं इन्होंने अपनी दमदार आक्टिंग के दम पर लाखोन लोगों का मनुरंजन किया ये ना सिर्फ फिल्मों में नाकारात्मक भूमिका को निभाने के ल अगर आप भी इनकी पतनी के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमारी इस वीडियो के एंड तक बने रहें साथ ही बॉलिवूड इंडस्ट्री के इस दमदार खलनायक के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें बॉलिवुड इंडस्ट्री के महान खलनाय को में शुमार मुकेश विशी का जन्म 9 अप्रेल 1956 को चंडीगर में हुआ था इन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई चंडीगर से ही की थी पढ़ाई पूरी करने के बाद ये मुंबई चले आए और यहां आकर एक दुकान में मैनेजर की नौकरी करने लगे जिसके बाद ये न्यूजिलैंड चले गए और वहां जाकर इन्होंने मॉडलिंग करनी शुरू की इन्होंने कई इंटरनाशनल ब्रांट्स के लिए मॉडलिंग की और दोबारा मुंबई लौट आए और यहां आकर इन्होंने एक आक्टिंग स्कूल में एडमिशन ले लिया बात करें इनके अभिने करियर की तो इन्होंने 1990 की फिल्म घायल में बतोर सहाइक अभिनेता के रूप में काम करके बॉलिविड इंडस्ट्री में अपना कदम रखा इस फिल्म में इन्होंने अपने किर्दार को बखू भी निभाया था जिसके बादे नहें कई फिल्मों में काम करने का मौका मिला जिनमें गर्दिश, सुरक्षा, बाजी और राम शास्त्र जैसी हिट फिल्म में शामिल हैं इन्होंने हिंदी फिल्मों के साथ साथ तेलगू, मल्यालम, पंजाबी, भूचपुरी और तमिल भाशाओं की फिल्मों में भी काम किया है जिस भी फिल्म में इन्होंने काम किया उस किर्दार को इन्होंने बखू भी निभाया और इनकी यही बात दर्शकों को काफी मुकेश और कोशनी की पहली मुलाकात फीजी में हुई थी यहाँ पर मुकेश रिशी नौकरी करने के लिए आये थे जिस कमपनी में मुकेश काम करते थे उसी में कोशनी भी काम किया करती थी यहीं से दोनों की बातचीत का सिलसिला शुरू हुआ पहले दोनों अच्छे दोस् प्यार में तब्दील हो गई जिसके बाद दोनों ने शादी कर ली इस शादी से इन्हें एक बेटा भी हुआ जिसका नाम रागव रिशी रखा गया जो बॉलिवुड इंडस्ट्री में अपना डेब्यू भी कर चुका है लेकिन अगर बात करें कोशनी रिशी की खूबसूर बताएं साथ ही बॉलिवुड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही खबरों को देखने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें